जैहिंद आज की इस वीडियो में जानेंगे कि बिहार मेट्रिक पास 2024 में अगर आपने अपलाई किया था एस्वलर्शिव का लाब लेने के लिए इसमें जैसे कि आप सब को पता है कि फर्स डिविजन वाले को लड़का हो या लड़की को 10,000 रुपया का लाब मिलता है एस् वीडियो में हम जानेंगे कि बिहार मेट्रिक पास 2024 एक लाग ते तिस जार लगवग ऐसे चुटूडेंस जिनको एस्टूडेंस का लाब नहीं मिलेगा लाब क्यों नहीं मिलेगा वो भी हम जानेंगे अगर इन सबी चाहिए लाब अगर लेना है तो इनको क्या करना होगा इसके रिगार्डिंग भी आज की वीडियो में बात करेंगे मैं नीरज महता आप देख रहे हैं यूट्यूब चनल नीरज एडूकरेशन तक तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं जैसे कि आप सब इस सकते हैं यहां पर आप सभी को लिश्ट दिखाई दे रहा जो कि लाश्ट में बताएंगे किस परकार से आप खुद से यह लिश्ट चेक कर सकते हैं जिसे कि आप सब भी जो है अपने आसपास जो है जो एक उस्टूडेंट है उनके बारे में आप पता कर सके तो चलिए यहां पर जानते हैं क्या-क्या लिश्ट का प्रोसेस है और कै किसे इसमें चेक करना है किनको पायमेंट जो यहां पर मिलेगा लाप मिलेगा और किसे नहीं मिलेगा तो सबसे पहले यहां पर देखिए मंद्री बालाग बाली का माध्यमिक प्रत्साहान योजना 2024 यानि कि यह 10 पास एक्ष्ट का है और यह जो लिश्ट है 2024 में जो भी एक लाप मिल जागा यहां पर आगर साइड में देखेंगे नाम आपको देखने में जागा अरतीश निए और यहीं पर देखिए साइड में टोटल ए स्टूडंट मतलब कि टैंथ में 2024 में जो भी एस पास किया था उन सभी ए स्टूडन में जिसको जिसको एस व्हां मिलेगा वह टोटल एशुडन यहां पर आपको देखने को मिल जागाए तो यहां पहले देखिए milyवग आपको देखने को मिल रहा हूंगा पांच लाख कि देख पाएंगे 4,70,139 यानि कि टोटल एस्टूटन का जो नाम है वो है 5,46,292 और इसमें जो अपलाई किया है यानि कि रजिस्टेशन किया है वो शिर्फ है 4,70,139 एस्टूटन का ही रजिस्टेशन हुआ है तो बांकी जो बचा है यहां पर आप काउंड करेंगे तो ल की प्रोसे से वो बंद हो गया है यहां पर देख पाएंगे रिजिस्टेशन का प्रोसेश जो है 31 जुलाई को ही बंद कर दिया गया है जिसका छूट गया है उसका रिजिस्टेशन या अपलाय तभी होगा जब विभाग की और से एक नया डेट जारी करेगा आप को करके ताकि जो है अगर आपने अपलाई नहीं हुआ है छूट गया है तो आप भी अपलाई कर सके आने वाले समय में अगर डेड़ आता है तो उसके बाद यहां पर जैसे कि देख पाएंगे यह तो हो गया आपका लगवग यहां पर अगर आप इसको मैनस करेंगे तो टोटल सेंट टू पी आप है मतलब यह जितना एचूटन नहां अपलाई किया है यह सभी का जो है आपलिकेशन जो होता ना आगे की और फोरवर्ड होता है यह भेजता है यहां पर धेश्था है जिसका नाम है पब्लिक फानेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम यह आपका अपलिकेशन को चेक करेगा भेड़फाय करेगा और यहाँ पे देखिए जितना एशुडन ने अपलाई किया था जैसे 4,70,131 तो 4,70,131 एशुडन को अपलिकेशन जो भेज दिया गया है पी एफ मेस के पास और पी एफ मेस के दुआरा जो है एकसेप्ट यहाँ पे देखिए यहाँ पे एकसेप्ट हुआ है बाकि एफ यहाँ चैक पूरा उनका भी प्रोसेस में होगा तो यहाँ पे हो गया आपका लगवग लगवग यहाँ पे धियान देंगे तो यहाँ पे भी आपका लगवग 30 से 32 जारे से शुडन होता है जिनका प्लिकेशन या तो आगे वाला ओप्सन देखें यहाँ पे टोटल वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेट और यह से एश्टूडन है जिनका अप्लिकेशन जो भी वेरिफिकेशन प्रोसेश में है अभी मतलब उसका कुछ नहीं कर सकते हैं अगर अप्लाय करने के दोरान अगर सारा ऑप्सन और सारा जनकारी अगर सही फिल हुआ होगा तो एक्सेप्ट होगा जैसे कि यहाँ पे इसकी संख्या बहुत कमी है पूरे स्टेट में जो है 647 स्टूडन का है उसके बाद है यहाँ पे टोटल अधार डियो भी मिसमेच अग ग्मेच है अगर आप यह वीडियो देख रहे हैं आने वाले समय में मगर आप यह वीडियो देखते हैं तो हो सकता है यह एक आपको सो नहीं करें क्योंकि अगर इसका फॉर्म रिजक्ट होता है क्योंकि रिजक्ट ही होना है उसके बाद दौरा से जो है इनको अपलाई करने के लिए बोला जाएगा तो और यहां पर देखें पूरा संख्या जो है 0000 यहां पर अधार के साथ जो यह है आपका बेरिफाइड करने का काम यहां पर किया जाता है उनके द्वारा ही अगर आप एक्ट करेंगे तो अगर आपका रिजक्टेड होता तो यहां पर देखने को मिल जागा कि रिजक्टेड बाइप पी एफ एमस तो उनके द्वारा ही जो यहां पर रिजेक्ट किये जाते हैं रिजेक्ट होने का रीजन यही होता है कि आपका जो है आधार ब्लेंख खता से शीड नहीं है तो आपको जो शीड जाके कर्वाना होता है वो भी हम आगे जानेंगे तो टोटल यहाँ पे जो एकाउन वेरिफाइड हुआ है यहाँ पे देखीएं आपका लगभग 447,000 बच्छों का यहाँ पे एकाउन जो यहाँ वेरिफाइड हुआ है और यहाँ पे देखें एक्षेपिटेट यहाँ पे कितना है 438,668 27 एकसेप्ट हुआ है टोटल तप्लिकेशन यहाँ पर आप देख पाएंगे तो यह जो होगे आपका एकाउन भेरिफाइड हुआ है उसके आगे देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है टोटल रिजेक्टेट एकाउन तो कितने एकाउन जो रिजेक्टेट हुआ है तो इस वाले लाइन में अगर किसी का एकाउन अगर सीट नहीं रहेगा तो उनका यहाँ पर रिजेक्ट कर देगा तो यह संख्यां बढ़ जाएगा आने वाले समय में अगर किसी एस्टुडेंट अपने बेंक से संपर करके अपना अधार अपने बेंक खाता से सीटिंग करवा लेते हैं तो उनका यहाँ पर संख्यां फिर घड जागा तो यहाँ पर बढ़ भी सकता है घड भी सकता है जरूर नहीं है कि अभी जो आप देख रहे हैं आने वाले समय में वही संख्यां यहाँ पर रहेगा चलिए यह सारे स्टुडेंट को करना किया है सबसे पहले यह जान लीजिए जिसका भी स्टेटर चेक करने के दौरान रिजेक्टेट बाई पी एफ हैमसे साइड में दिखा रहे हैं और आपका जो बेंक खाता है और आपका आधार है एक दूसरे से जो है एन पीसी आई के थुरू सीड नहीं है तो उसको सीड करवाना होगा सीडिंग करने के लिए जो है नहीं है तो पिलीज आप मेरा जो है सीडिंग कर दीजिए तो बेंक के द्वारा से जो है जो भी आपको प्रोसेस बोलेगा जो भी फॉर्म फिलब करने के लिए बोलेगा और अपने साथ डॉक्मेंट लेके जाएंगे जैसे कि अपना धार काड अगर आपके पास पैन है तो लेके जाएंगे नहीं है तो कोई बात नहीं और आपका जो है बेंक का पास बुग है डॉक्मेंट लेके जाएंगे वहाँ पे आपको देना होगा दिखाना होगा उसके बाद बैंक की और से जो यह आपका काम कर दिया जागा यह काम आपको बैंक जाके ही करना होगा अगर तो यहां पर देख पाएंगे यह दोबारा से किया गया है तो इनका जो भी प्रोसेस में है उसके बाद यहां पर देखे टोटर री रेजिस्टर मतलब की जो दोबारा से जो है री रेजिस्टर पेंडिंग में तो जितना सारे इस्टुरंट दोबारा से अपलाई किये थे उन सभी में देखे जैसे कि 10,000 के आसपास जो है यहां पर अपलाई हुआ था जिसमें 94,440 ब टोटल फेंडाईड अपलिकेशन यह वो एस्टुडेंट है जिनका सब अप्शन वेरिफाइड हो गया जैसे कि अधार वेरिफिकेशन वाला अप्शन जो वेरिफाइड हो गया है और बेनिफिसरी एस्टेटर्स जो है वेरिफाइड हो गया है और एप्रूब्ड कर दिया है फैनलाइज कर दिया है या फैनल समीट कर दिया है उजर एड़ी पासवर्ड आने के बाद लोग इन करने के बाद यह इसमें वो सारे student है जैसे कि यहाँ पर देख पाएंगे यह 4,10,000 जो है फैनलाइज कर दिया फैनल समीट का यह होता है सबसे पहले आपका पूरी अपलीकिशन होना झाया है नहीं इसके बाद पर नमऊल नमबर पर यूजर एड़ी और एक पासवर्ड भैजता है उसको लोग इन करना कि लिए ऑपको समिट करना होता है अगर बाद आपको फैनल समीट कर लिजिए पैसा नहीं मिलेगा अगर इनको scholarship का lab लेना है तो इनको जो है login करना होगा अपने user ID password के माध्यम से उसके बाद ही इसका application आगे की और forward होगा और process में जाएगा उसके बाद ही इनको payment मिलेगा उसके बाद यहाँ पे देखिए total payment sent यहां से भेजा जाता है यहाँ पे देख पाएंगे जैसे की payment जहां से भ payment वाला जो लिस्ट नमर जारी होता है अभी जैसे की एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नव दस जो है जारी हो चुका है और आने वाले समय में 11-12 ऐसे करके लिस्ट यहां पे जो जारी होते रहेगा तो उन सभी लिस्ट में जो है इनका नाम आ गया है तो नाम जैसे इ यहां पे देखिए लगभग 3,665,662 SCA स्टुटन है जिनको अभी तक जो पैसा मिल जागा उसको बस रेगुल रूप से अपना स्टेटस चेक करते रहना है तो इस परकार से जो आप यहां पे देख पाए कि किनको किनको पैसा नहीं मिलने वाला है तो पहला उनको पैसा न तक अपलाई ही नहीं हुआ है जो कि हम सुरू में ही बता दिये थे 60-70,000 SCA स्टुटन है जिनका यहां पे अपलाई नहीं हुआ है उनको यहां पे पैसा नहीं मिलेगा दूसरा यहां पे वो एक स्टुटन है तो यह जब तक इसका दोवारा से जो है अपलाई होगा उसके पर इसका प्रोसेस में जाएगा तो उसके बाद इनको पैसा मिलेगा इनको अगर जबतां यह जहां एक तो इन पर इनको भी नहीं मिलेगा उसके बाद जिसका एईकाउन रेज्टेड हो यहां पर देखने को आपको मिल जागा बेंक खाता को अधार से सीड कराने के नियुनतम 15 दिन जैसे ही आपका rejected by PFMS अगर so हो रहा है तो आप जो है bank जाने के बाद अगर आपका seeding हो जाता है तो कम से कम 15 दिन इंधिजार करना है उसके बाद जो है आपका यहाँ पर verified कर दिया जाएगा तो जब तक लगभग हमने देखा यह है कि लगभग लगभग जो है न से 25 दिन एक मेहना के अंदर verified हो जाता है अगर किसी एक बार reject हो गया है तो उसके बाद यह student को भी नहीं मिलेगा अगर उनको चाहिए तो फिर sitting करवाना होगा उसके बाद यहाँ पर a student total pending finalized application यह वो student है जिनका application या तो verified हो गया है इनको user ID password भी विभा की ओर से भेज दिया गया है लेकिन इनको पता नहीं है कि last में जो एक process करना होता है जिसका बोलते है finalized बोलते है final submit करना होता उसके लिए आपको जो है login करना होगा अपने user ID password के माद है हमसे login करके final submit कर देंगे तो उनको पैसा मिलेगा और आगे का आगे की ओर जो इनका application जाएगा उसके बाद भी कुछ भड़ प्रोसेस होता है भड़फाय होता है तो जब तक इनका final submit नहीं होगा तब तक इनको पैसा नहीं मिलेगा तो यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे 60 से 70 जार के आसपाज शुटन रह जाते है और यहाँ पे आपका rejected बला हो गया और यह आपका total जो है pending finalize जिसका final submit नहीं होगा तो लगभग आपको वही संख्या मिलेगा जो हम आपको थमनेल में बताएं थे और अगर आप यह भी वीडियो देख रहे हैं तो उनका जो है यहाँ पे उसकी rejected बला संख्या घर जाएगा ठेंग उसके बाद अगर डेट आने के बाद अगर आप यह वीडियो देखते हैं अगर डेट आ जाता है अपलाय करने का तो यह अपलाय करेंगे तो इसकी भी संख्या घर जागा तो इस प्रकार से जो है अपना जो है यहाँ पे आके देख लेंगे अब चलिए हम जान लेते हैं कि अगर आप खुद से चेक करना चाहेंगे लिश्ट तो कैसे चेक करेंगे उसके लिए सबसे पहले आपको मेधा सोफ्ट की ओफिशल वेबसाइट पर आना होगा और यहाँ पे जब आप आजाएंगे तो यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे देखिए आपको मुख मंदरी बालग बाली का टैंथ पास प्रोफ्षान योजना का जो है यहाँ पे लिंक मिलेगा 2024 यहाँ पे किलिक करेंगे इस प्रकार से जो है एक नया वाला पेज आपके स की जैसे कि कि कोई इक दिस्टिग हम अपनीया को में प्रो 1890 करेंगे तो यहाँ पर Fahrنا समय आ जाएंगे तो यहां पर अपको वेट करना होगा जैसे कि करेंगे तैसे ही आपका यहां नहीं आएगा तो यहां पर जैसे की देखिए यह किली करने के बाद देखिए यहां पर नामा गया टोटल तो पुर्णिया डिस्टिक में बात करें तो कॉलिज के संख्या है यहां पर देखिए लास्ट में 283 है तो इन सभी एस्टोरन का देखिए यहां पर जो आपको देखने का अप्सन म प्रोडों करें वाइज इस प्रकार से जो आपना लीस्ट को छेक कर सकते हैं यह वीडियो उनके साथ किजिए जो अपलाइक किया था लेकिन उनको अभी तक पाइसा नहीं मिला है हो चकता है कि उनको भी जो है इसी में से कोई problem हो तो उनके लिए आपको status चेक करना होगा कि आपका status में कोई दिक्कत है या नहीं है status चेक करने के लिए just यहीं पे देखिए उपर में एक option मिलेगा report का यहाँ पे click करेंगे click here to view application status के option पे click करेंगे यहाँ पे आपको जो है अपना registration number फिल करना होगा कैसे करेंगे तो सबसे पहले आपको अपना registration number अपने admit card के अनुसार जो यहाँ पे फिल करना होगा तो चलिए यहाँ पे जो हम अपना registration का option रहेगा यह आपका पहले से फिल रहेगा ये इसमें जो एक गिरिन कलर में वह आपका जो है और यह student नाम हुआ और यह पहले से फिल रहेगा और जब आप online apply करते हैं तो यहां से भी आपका यहां पर नाम आता है उसके अधार का लास्ट नमर और आपका जो है यह मुवाइल का लास्ट नमर सो करेगा यह हुआ अगर यहां पर यहां पर यह जो रिजेक्टेट बाय पी एफमेस लिखा हुआ आएगा नहीं इसी वाले अप्शन में आपको देखने वृण यह टोटल सब्सक्नाटाने में टायम में लगेगा का यह बुहरा फिर आपका 900 जो हो रहा होगव कुछ नहीं हूँ तो जैसे आपको लोगिन करेंगे Penalize करेंगे Penalize करने के बार, जो है Same, यहाँ पे जो Yes का Op conviction आजागा और आपका Date आजागा, जिस दिन आप Fimage Penalize करेंगे और यहाँ पे आपका इस तरह से Application आ जाएगा, कि आपका application माननी है, भुखतान के प्रकिरिया प्रार्णम होने तक परतिक्छाह करें तीनों चीज़ आपका मैंन रखता है अगर यहां पे आपका वेडिफाइड है अधार वेडिफिकेशन एशट है यहां पे यस है और यहां पे इस तरह से तो आपका अपलिकेशन में किसी भी परकार कोई दिक्कत नहीं है आपका जो है परमेंट आएगा थोरा सा टाइम पसंद आया होगा और वीडियो को लाश तक देखने के लिए धने बाद थैंक्यू सो मच मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत